चलो वे 16th number question अब आपन देखते हैं 16th number question हम लोगों से क्या कहा जा रहा है find the length and the foot of perpendicular drawn from the point 2,1,5 to the line x-11 by 10 is equal to y plus 2 by minus 4 is equal to z plus 8 by minus 11 मतलब मेरे पास ये point है 2,1,5 और ये मेरे पास एक line है जिसका equation हमको दे रखा है यहांसे एक perpendicular डाला गया और आपको ये वाला point बताना है सबसे पहले इसको मैं lambda के बराबर resume कर लेता हूँ मेरे पास x क्या होने वाला है यहांसे 10 lambda plus 11 अगर मैं इसको cross multiply करूँ इसको इज़र ले जाओ y होने वाला है minus 4 lambda और minus 2 और j होने वाला है minus 11 lambda minus 8 कैसे को बतासर गया न देखो जिसे यहां पर x minus 11 by 10 equal to lambda तो x क्या हो जाएगा 10 lambda plus 11 ऐसे अच्छा अगर यह ऐसे हो गया तो क्या मैं इस point को भी यह कह सकता हूँ हाँ बिलूल कह सकते हैं क्यों क्यों कह सकते हैं क्योंकि भाई यहां इस line पर like करने वाले हडएक point को मैं यह कह सकता हूँ लेकिन हडएक के लिए lambda की value अलग-अलग होगी और इस वाले point के लिए lambda की value अलग होगी जो कि इन सारे point जो भी इस पर point like कर रहे हैं इससे मिलेगी नहीं तो इसी lambda को निकालना है अगर lambda मुझे मिल गया तो फिर मैं इस point को निकाल पाऊंगा अच्छा इस line के DR कितने हो जाएंगे DR हो जाएंगे मेरे पास 10,-4,-11 और यह question भी 15th number question की तरह ही है मैं इस line का पहले equation निकालूंगा फिर इसका dot product इसके DR के साथ लोंगा क्योंकि यह एक दूसरे से प्रबेंडी कुलर है अब निकालते हैं AB AB line कितना हो जाएगा 10 lambda plus 11 minus 2 यानि 10 lambda plus 9 हो जाएगा यहाँ हो जाएगा minus 4 lambda और minus 2 plus 1 minus 1 हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा minus 11 lambda और यहाँ पे क्या है वही minus 8 और minus 5 तो यह हो जाएगा minus 13 और यहाँ पे क्या है 10, minus 4, minus 11 अब समझना 10 10 lambda plus 9 यहाँ पे minus 4 minus 4 lambda minus 1 ठीक है और minus 11 minus 11 lambda minus 13 equal to 0 यह कैसे हो का पता चलगा क्योंकि इन दोनों का dot product 0 होगा विका होती है दोनों एक दूसरे के perpendicular है और मैंने विछले वाले question ने बताया था क्यों dot product 0 होगा तो आप गर विछले वाले question को कर लिये हैं यानि 15th number question को आप लोगों कर लिया है तो 16th number question आप लोगों कोई दिक्कत आनी ही नी चाहिए अगर आभी रही तो पक्का कुछन कुछ स्टीक ही हुआ होगा ऐसा मैं मानता हो यहांपर कितना हो जाएगा यहां प्लस में कितना होने वाला है 190 यहांपे कितना होने वाला है 16ग और plus में प्लस में होने वाला है 121 लेमदा और यहां 143 एक उगर मैं स्वालोगर। तो हंड़ीथ लेमडा 16 116 हो गया 116 plus 121 116 121 यह हो गया 7 यह त्री में 237 लेमडा और यह कितना वह हो गया 19 प्लस 4 94 और 143 तो यह हो गया 794 13 और यह भी 237 मैंस 237 हो गया तो यहांस मेरे पास लेम्डा क्या हो गया माइनस 1 के बरावर हो गया उसको अटाओ भी ठीक अगर लेम्डा माइनस 1 के बरावर हो गया तो मेरे पास फोटा फॉर अपेंडिकुलर आ जाएगा पुट कर जाते हैं इसमें तो यह हो जाएगा 10 माइनस 10 प्लस 11 4 माइनस 2 और 11 माइनस 8 ठीक है यह वहने वाला है 1,2,3 और क्या बोला जा रहा है और हम लोगों से बोला जा रहा है कि आपको डिस्टेंस में निकालना है अगर यह मेरे पास 1,2,3 आ गया इसका मतलब मेरे पास यह वाला पॉइंट कितना है 2,-1,5 और B कितना है 1,2,3 अब मैं अराम से डिस्टेंस फोर्म्ना लगाके निकाल सकता हूं यह कितना होने वाला है 1 का स्कॉयर आए कि 112 thìानी मैनस 2 का स्कॉल 5 मैनस 3 यानी कि English 2 का स्कॉल यान कि मेरे पास 9 प्लस 9 प्लस 4 यानम कि मेरे पास 9 सबस्टिम हो गया कोश्टिन सेवनेंट्स नमम्र सब्स met किसना है वह किक माइस का स्वाल या आपको vector equation और partition equation लिखनी है क्लाइन की जो दो point से pass कर रहा है यह वर बी से vector equation क्या हो जाएगा भई r1 plus lambda r2 minus r1 जहां पर इसको मैं मान लेता हूं r1 है इसको मैं मान लेता हूं r2 है ठीक है vector के form में मैं ऐसे लिख सकता हूं कैसे 3i cap plus 4j cap minus 6k cap और इसको दिखता हूं 5i cap minus 2j cap plus 7k cap अचा लिखते हैं सबसे पहले यहां पर r1 कितना है r1 हो जाएगा मेरे पास 3i cap plus 4j cap minus 6k cap और plus lambda r2 5i cap minus 3i cap कितना होने वाला है 2i cap और यहां minus 2 minus 4 यहां कि minus 6j cap और 7 minus minus 6 यहां कि 7 plus 6 हैं कितना होने वाला 13k यह होगे मेरे पास वेक्टर एक्वेशन के ओर चलते हैं क्या होने वाला x minus x1 by x2 minus x1 y minus y1 by y2 minus y1 z minus z1 by z2 minus z1 अब पुट करते हैं तो यह क्या होने वाला x minus 3 5 minus 3 यहां पे y minus 4 minus 2 minus 4 यहां पर यहां पे जैड मैनस minus 6 और minus sorry 7 minus minus 6 ठीक है यहां वाला x minus 3 5 minus 3 के तना होने वाला 2 y minus 4 by minus 6 और यहां वाला z plus 6 by 13 हो जाए गाई तो यह हो गया मेरे पास Cartesian equation ठीक है अब देखते हैं गुला question